So what's up guys, welcome to my YouTube channel. So आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं स्लाइडर्स के बारे में, जो कि After Effects के अंदर हमें देखने को मिलते हैं। एंड जितने भी स्लाइडर होते हैं उन सब का क्या यूज़ होता है, कैसे यूज़ करते हैं, उन सारे ऑप्शंस की बात करने वाला हूं। सो वीडियो को शुरू करते हैं without wasting any time. So यहाँ पे हमने ओपन कर लिया है After Effects. सो मैं क्या कर रहा हूँ, सबसे पहले मैंने यहाँ पे इस लेयर को यहाँ पे थ्री डी में कन्वर्ट किया एंड जस्ट मैंने यहाँ पे एक टेक्स्ट यहाँ पे टाइप कर रखा है with the help of text tool. So अब मैं क्या कर सकता हूँ, या तो मैं यहाँ पे क्रिएट कर सकता हूँ एक न्यू नल ऑब्जेक्ट। सो उसके लिए राइट क्लिक करेंगे, न्यू नल ऑब्जेक्ट, और यहाँ पे मैं गया इफेक्ट में and then expression control and then three D point control. ठीक है, अब मैंने क्या किया, यहाँ पे मैंने इसे लॉक किया सो that यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टीज हाइड ना हो जाए, और मैंने यहाँ पे प्रेस किया P, P as a position, और मैंने यहाँ पे क्लिक किया एंड then parent कर दिया इसे कुछ इस टाइप से। ठीक है, if you guys don't know how to use parent options, so मैंने वीडियो बना रखी है, आप लोग एक बार चेक कर लेना। अब देखो मैंने यहाँ पे सिंपली बाहर क्लिक किया कोई भी खाली स्पेस में, सो वी कैन सी अभी यहाँ पे ये लेयर यहाँ पे पहुँच चुकी है। सो अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इस कंट्रोलर के थ्रू हम लोग यहाँ पे इसे एनिमेट कर सकते हैं कुछ इस टाइप से, not even X Y axis में, इवन जेड एक्सिस में ऑल्सो। सो ये काम होता है यहाँ पे थ्री डी Point Control का। It means हम लोग यहाँ पे किसी भी लेयर की पोजीशन को तीनों एक्सिस में मैनेज कर सकते हैं या फिर चेंज कर सकते हैं। Got it. सो मैं अभी यहाँ पे इसे कर रहा हूँ डिलीट और यहाँ से इसे रिमूव कर रहा हूँ। सो यहाँ पे हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है विच इज़ Angle Control. ठीक है, मैंने यहाँ पे क्लिक किया। Angle Control का हम लोग यूज़ करते हैं basically for rotation purpose. So मैं यहाँ पे गया, मैंने आर प्रेस किया और मैं अभी यहाँ पे इसे रिमूव कर रहा हूँ थ्री डी से, और मैंने यहाँ पे ऑल्ट के साथ लेफ्ट माउस बटन क्लिक किया एंड then मैंने यहाँ पे इसे कर दिया PARENT. ठीक है, और अगर मैं यहाँ पे इसे रोटेट करता हूँ सो वी कैन सी कुछ इस टाइप से। ठीक है, सो आप लोगों के माइंड में यहाँ पे एक क्वेश्चन आ रहा होगा, जब हम लोग यहाँ पे इसे मैनुअली रोटेट कर सकते हैं, so why we are using this controller. So इसका आंसर सिंपल है। सो अभी हमारे पास यहाँ पे जो भी ये प्रोजेक्ट है ये काफ़ी सिंपल है। It means यहाँ पे हमारे पास सिर्फ और सिर्फ टाइटल है, एक सिंगल टाइटल है। ठीक है, इसीलिए यहाँ पे इसकी इतनी नीड नहीं है। लेकिन अगर आप कोई एक ऐसा प्रोजेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं जहाँ पे मल्टीपल लेयर्स है, सो वहाँ पर आपको इसकी बहुत नीड पड़ने वाली है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे मान लो हमारे पास यहाँ पे मल्टीपल you know layers हैं, ठीक है, कोई टाइटल के नेम से है, कोई डिज़ाइन के नेम से है, कुछ भी। ठीक है, सो अब आपको यहाँ पे इन सबको रोटेट करना है एक साथ। सो अगर आप लोग यहाँ पे इसे मैनुअली करते हैं सो बहुत टाइम लग जाएगा। सो इसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं कंट्रोलर्स का। Got it. अब आगे बढ़ते हैं। सो यहाँ से मैं इसे कर रहा हूँ डिलीट एंड then यहाँ से मैं इसे कर रहा हूँ रिमूव। सो यहाँ पे मैं एक इमेज लेके आ रहा हूँ।
ठीक है। और इसके बाद मैं यहाँ पे गया effect and then expression control and then checkbox control. अब Checkbox Control क्या करता है, ये ओपेसिटी के ऊपर काम करता है। It means किसी भी लेयर को हाइड करने के लिए आपको हेल्प करेगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे गया, मैंने टी प्रेस किया, ऑल्ट के साथ मैंने यहाँ पे क्लिक किया एंड then इसे यहाँ पे कर दिया PARENT कुछ इस टाइप से, और इसके एंड में मैंने यहाँ पे यूज़ किया इनटू हंड्रेड और बाहर क्लिक किया, ठीक है। सो अगर मैं यहाँ पे इसे ऑन करता हूँ सो वी कैन सी यहाँ पे ये लेयर विजिबल हो रही है और यहाँ से मैं इसे ऑफ कर सकता हूँ। अब इसका यूज़ हम लोग कहाँ कर सकते हैं? इसका यूज़ हम लोग कर सकते हैं जब हम कोई टेम्पलेट क्रिएट कर रहे हो, जैसे कि essential graphics for Premiere Pro, and वहाँ पे ये बहुत हमारी हेल्प करता है। सो एसेंशियल ग्राफिक के रिगार्डिंग मैंने प्रॉपर एक वीडियो बना रखी है, आप लोग अगेन एक बार चेक कर लेना, वीडियो देख लेना एक बार। अब आगे बढ़ते हैं, अगेन डिलीट कर रहा हूँ इसे मैं। सो, मैंने क्या किया, सिंपली यहाँ पे एक शेप यहाँ पे ड्रॉ करी कुछ इस टाइप से, सर्कल, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ सो वी कैन सी यहाँ पे स्ट्रोक एंड फिल। सो ये दो हमारे पास कलर्स हैं। सो, अब मैंने क्या किया, मैं यहाँ पे गया इस नल ऑब्जेक्ट के ऊपर एंड then इसके बाद हम लोग यहाँ जाते हैं इफेक्ट में and then expression control and then colour control. So colour control क्या करता है, बेसिकली हम लोग किसी भी फुटेज का कलर कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पे इसे लॉक करता हूँ एक बार, और मैं यहाँ पे गया फिल के अंदर एंड then alt के साथ मैंने क्लिक किया इस कलर के ऊपर और PARENT कर दिया इसे कुछ इस टाइप से, ठीक है। सो वी कैन सी अब हम लोग यहाँ पे इस कंट्रोलर के थ्रू हम लोग यहाँ पे इसके कलर्स को चेंज कर सकते हैं as per our need. Got it. अब आगे बढ़ते हैं, इससे मैं यहाँ पे कर रहा हूँ अभी delete and then you alt के साथ रिमूव करते हैं, ठीक है। अब देखो मैं वापस से क्लिक कर रहा हूँ इस नल ऑब्जेक्ट के ऊपर एंड then effect में गए, expression control and then drop down menu. So अभी हमारे पास यहाँ पे कुछ मेन्यूज आ रहे हैं। सो मैं अभी इन सबको कर रहा हूँ हाइड, और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ सो वी कैन सी यहाँ पे multiple drop down menus. It means one two three. Even हम लोग यहाँ पे और भी क्रिएट कर सकते हैं और इन्हें डिलीट भी कर सकते हैं, ठीक है, कुछ इस टाइप से। एंड जो यहाँ पे ये हैशटैग है it means यहाँ पे इसकी नंबर वैल्यूज शो हो रही है। Hit okay. अब मैंने क्या किया, मैंने सिंपली यहाँ पे एक टेक्स्ट टाइप किया, लेट सपोज डिज़ाइन, और इसे मैंने यहाँ पे रखा और मैं कंट्रोल डी से मैंने यहाँ पे इसे कॉपी किया एंड then मैंने यहाँ पे इसे कर दिया मोशन, ठीक है। अब यहाँ पे जाने के बाद मैंने इसे कर दिया rename just one and then इसे यहाँ पे कर दिया rename by using right click to, ठीक है। अब देखो मैंने क्या किया, मैंने सिंपली यहाँ पे इन दोनों लेयर्स के ऊपर प्रेस किया T, T for opacity. So अब मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि जब मैं यहाँ पे लेयर वन को ओपन करूँ, ठीक है, so layer two automatically hide हो जाए, या फिर जब मैं लेयर टू को यहाँ से ऑन करूँ so layer one automatically hide हो जाए। अब मैंने क्या किया, इस ओपेसिटी के ऊपर ऑल्ट के साथ लेफ्ट माउस बटन क्लिक किया और यहाँ पे एक EXPRESSION यूज़ किया if bracket, और इस ब्रैकेट के अंदर मैंने क्या किया, सिंपली इसे PARENT कर दिया कुछ इस टाइप से। अब मैंने यहाँ पे इसे PARENT किया है आइटम नंबर वन के साथ, ठीक है। और लास्ट में गया, इसे यहाँ पे किया डिलीट एंड then एक कोड मैंने पेस्ट कर दिया। सो, इसका मतलब यहाँ पे ये है, जब यहाँ पे आइटम नंबर वन सेलेक्ट होगा ये वाला, सो सिर्फ और सिर्फ डिज़ाइन वाली यहाँ पे लेयर सेलेक्ट रहेगी। Got it. और इसके बाद मैंने यहाँ पे बाहर क्लिक किया। सो, अब मैं यहाँ पे गया लेयर नंबर टू के ऊपर, which is motion वाली लेयर, एंड इस कोड को मैंने कॉपी किया कंट्रोल सी से। सो, अब मैंने क्या किया, सिंपली मैं यहाँ पे गया आइटम नंबर टू के ऊपर और यहाँ पे मैंने alt left mouse button click किया इस ओपेसिटी के ऊपर और मैंने सिंपली यहाँ पे कोड पेस्ट कर दिया और यहाँ पे मैंने वन को यहाँ पे कर दिया simply two, that's it. So अब क्या होगा, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ आइटम नंबर वन के ऊपर, सो यहाँ पे आइटम नंबर टू विजिबल नहीं होगा and if I click on this two option so one visible नहीं होगा, ठीक है। सो कुछ इस टाइप से आप लोग यहाँ पे इसका यूज़ कर सकते हैं एंड आप लोग यहाँ पे you know multiple drop down menus create कर सकते हैं। Got it. अब आगे बढ़ते हैं, डिलीट कर रहा हूँ मैं इन्हें, इसे भी मैं यहाँ पे कर रहा हूँ delete. The next option is layer control. अब इसमें क्या होता है, एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे हमारे पास एक नल ऑब्जेक्ट है। मैंने यहाँ पे सिंपली क्या किया, यहाँ पे एक कुछ इस टाइप से सर्कल ड्रॉ किया, इसका कलर मैं यहाँ पे कर रहा हूँ रेड, और यहाँ पे मैंने एक स्क्वायर ड्रॉ किया और इसका यहाँ पे मैं कर रहा हूँ कलर समथिंग येलो, ठीक है। और भी आप लोग यहाँ पे शेप्स, टेक्स्ट कुछ भी क्रिएट कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे इसे ऊपर लेके गया, नाउ मैंने यहाँ पे क्लिक किया पी, पी फॉर पोजीशन, और यहाँ पे जाने के बाद इसे मैंने लॉक कर दिया, ठीक है, सो that यहाँ पे ये हाइड ना हो जाए। अब देखो मैंने क्या किया, ऑल्ट के साथ यहाँ पे क्लिक किया और इसे यहाँ पे कर दिया PARENT कुछ इस टाइप से, और यहाँ पे जस्ट टाइप किया डॉट पोजीशन। सो अगर आप लोग यहाँ पे इसकी पोजीशन के ऊपर की फ्रेम्स लगा रहे हैं सो यूज़ पोजीशन, अगर आप लोग स्केल यूज़ कर रहे हैं सो यहाँ पे यूज़ करो डॉट स्केल, ठीक है। अब देखो इसके बाद मैंने यहाँ पे बाहर क्लिक किया एंड अगेन मैं यहाँ पे गया और मैंने ऑल्ट के साथ क्लिक किया, PARENT किया कुछ इस टाइप से एंड then dot position, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे इस नल ऑब्जेक्ट को मूव करता हूँ सो we can see यहाँ पे दोनों यहाँ पे एक साथ मूव कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसे कर देता हूँ शेप थ्री, सो अब अगर मैं यहाँ पे शेप थ्री को मूव करता हूँ सो वी कैन सी यहाँ पे अब शेप टू भी मूव कर रही है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे इसे मूव करता हूँ सर्कल को, so we can not move this circle, सो, ऐसा इसीलिए हो रहा है because layer control के अंदर अभी हमने एक्सिस दे रखा है शेप लेयर थ्री को। अगर मैं यहाँ पे इसे करता हूँ शेप लेयर टू, सो अगर मैं इसको मूव करता हूँ सो वी कैन सी अब ये मूव करेगा, बट शेप लेयर थ्री अब मूव नहीं करेगा बिकॉज इसका एक्सिस हमने यहाँ से हटा दिया है। सो, ऐसे हम लोग यहाँ पे मल्टीपल लेयर को यहाँ पे you know use कर सकते हैं एंड उसको एक कंट्रोल दे सकते हैं, चाहे वो पोजीशन हो, स्केल हो, रोटेशन हो। अगर मैं यहाँ पे एस प्रेस करता हूँ, alt and then parent dot scale, ठीक है, बाहर क्लिक करते हैं, वापस से alt left mouse button parent dot scale, ठीक है। सो वी कैन सी यहाँ पे अगर मैं अब यहाँ पे जाने के बाद इसे करता हूँ नल वन, मैं यहाँ से बेसिकली इसका कंट्रोल दे रहा हूँ नल वन को, और यहाँ से अगर इसे स्केल करता हूँ सो वी कैन सी कुछ इस टाइप से। अगर मैं यहाँ पे इसे कंट्रोल दूँ शेप लेयर थ्री को और यहाँ पे अगर इसे स्केल करता हूँ नाउ सी, ठीक है। लेकिन अगर मैं शेप लेयर टू को यहाँ पे चेंज करता हूँ सो यहाँ पे कुछ भी इफेक्ट नहीं होगा बिकॉज एक्सिस अभी इसके पास नहीं है। सो कुछ इस टाइप से काम करता है लेयर कंट्रोल। इट मीन्स आप लोग एक पर्टिकुलर लेयर की प्रॉपर्टीज़ की जो पावर्स होती हैं वो किसी अदर लेयर के हाथ में दे रहे हो। गॉट इट। आगे बढ़ते हैं। अब मैं वापस से यहाँ पे गया effect and then expression control and then point control. अब Point Control सेम काम करता है as per the this three D point control. Point control में ये होता है हमारे पास सिर्फ दो एक्सिस होते हैं, that is X and Y. Got it. यहाँ पे हमारे पास जेड एक्सिस नहीं होता, सो आप लोग यहाँ पे किसी भी लेयर की you know position को आप लोग यूज़ कर सकते हैं फॉर एनिमेट पर्पस। मैं यहाँ पे इन सबको कर रहा हूँ डिलीट। अब मैं वापस से यहाँ पे गया एंड then slider control. अब आप लोग यूज़ कर सकते हैं slider control का वहाँ पर जहाँ पर आपको कोई वैल्यूज़ को चेंज करना हो। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे एक टेक्स्ट यहाँ पे टाइप किया लाइक वन, ठीक है, और इसके बाद मैंने यहाँ पे यू प्रेस किया और मैंने सोर्स टेक्स्ट के ऊपर क्लिक किया, ऑल्ट लेफ्ट माउस बटन, और मैंने इसे PARENT कर दिया इस स्लाइडर के साथ और बाहर क्लिक किया। एंड अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ और यहाँ पे इसकी वैल्यूज़ को इंक्रीज़ करता हूँ सो वी कैन सी यहाँ पे जो भी इसकी वैल्यूज़ हैं वो चेंज हो रही है। आप लोग यहाँ पे कोई भी वैल्यूज़ को यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं जिसमें आपको नंबर्स you know change करने हो। सो गाइज आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। आई होप करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, आपको वीडियो समझ में आई हो। गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो सो आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारा यूट्यूब चैनल, आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम एंड फेसबुक के ऊपर। हम लोग वहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट करते रहते हैं अपने काम के रिगार्डिंग। सो तब तक के लिए guys take care, bye bye, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।